Hello प्यारे छात्रों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार, आपके अपने प्यारे से परिवार Quick Tricks By Sahil Sir में। और ये लड़ाई बहुत ही शानदार हो रही है और इस जंग में हम ही खुद को घायल भी कर रहे हैं और सिंपल सी बात है, हम भी दूसरों से सहानुभूति की उम्मीद भी रख रहे हैं, जबकि हक हमारा है और हम उस हक को मांग रहे हैं। एक स्टूडेंट, एक टीचर, इस देश का युवा अपने आप को यही बात कर रहा है कि भाई दे दो यार, पोस्ट बढ़ा दो यार। और इस बीच में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत बढ़िया पॉइंट लेकर आया हूं कि क्या आपको अभी फॉर्म भरना शुरू हो चुका है, क्या भरने चाहिए? भरने चाहिए तो आपसे हाथ जोड़कर मेरी विनती है कि अभी फॉर्म मत भरना। और मैं ये इसलिए नहीं कह रहा हूं कि कोई मेरा इसके पीछे दिमाग चल रहा है, मैं बहुत ही बहुत ही कैलकुलेटिव चीज बता रहा हूं आप लोगों को। अगर आप मेरी बात से एग्री करते हैं तो मुझे बताना। देखिए, अभी जो हमने ट्विटर पर ट्रेंड कराया, ये बहुत अच्छे से ट्रेंड हो रहा है और आपको पता होगा कि आज हम नंबर वन पे ट्रेंड कर रहे हैं अभी के लिए। एक मिलियन से ज्यादा ट्वीट हो चुके हैं। मैंने सुबह भी वीडियो बनाया था जहां पर हमने ट्वीट किया है और जहां पर आप लोगों ने रीट्वीट भी काफी सारे बच्चों ने कर दिया। आप लोग भी इसी तरह से सही स्पेलिंग का उपयोग करके रीट्वीट भी कर सकते हैं। कई सारे बच्चों ने रीट्वीट ऑलरेडी कर दिया है, जहां पर रेलवे मिनिस्ट्री को, पीएमओ इंडिया को और अश्विनी वैष्णव जी को ये ट्वीट हमने किए हैं, ठीक है। और इन पर जल्दी से जल्दी मॉडिफिकेशंस की उम्मीद है कि रेलवे वैकेंसी भी बढ़े और एज रिलैक्सेशन पर भी बात हो, एज रिलैक्सेशन पर भी बात हो और वैकेंसी भी जल्दी से जल्दी बढ़े। एक मिलियन, एक पॉइंट टू मिलियन, मैं आपको दिखा भी देता हूं कि कितने ट्वीट हो चुके हैं अभी तक। ट्रेंडिंग में देखें हम नंबर वन पर आ रहे हैं और लगातार ट्वीट डिलीट भी हो रहे हैं। अभी एक पॉइंट टू मिलियन थे, अब वन पॉइंट जीरो वन हो चुके हैं और ये होते रहेंगे, लेकिन आप करते रहिए, ये होते रहेंगे, आप करते रहिए, ये होते रहेंगे, आप करते रहिए, ठीक है। हाँ, और सबसे जरूरी चीज यही है कि यार एक वैकेंसी पांच साल छह साल बाद आप दे रहे हो और एक इतनी सी वैकेंसी दे रहे हो, उसमें बच्चा क्या क्या करेगा, मतलब क्या स्कोप रखेगा, खुद की सिलेक्शन का स्कोप क्या रखेगा। अब मैं मुद्दे की बात करता हूं कि भैया आप सभी लोगों को अभी फॉर्म नहीं भरना है। मैं आपको बहुत क्लैरिटी बताता हूं क्यों नहीं भरना है, क्या इसके पीछे कारण है। देखिए, जब आप अपने एएलपी के नोटिफिकेशन को देखेंगे तो सबसे जरूरी चीज है कि इन्होंने वैकेंसी दी है पांच हजार नौ सौ छियानवे। आप जल्दीबाजी के चक्कर में क्या करोगे मैं बताता हूं, और ये गलती हर बच्चा करेगा। और मेरी बात से अगर आप एग्री करते हैं और कुछ समझ रखते हैं, थोड़ी सी भी अगर कुछ मानते हैं मुझे, तो ये मेरी बात कहना मान लेना आप लोग, अभी फॉर्म मत भरना। फॉर्म कब से भरना है मैं बताऊंगा आपको अभी, ठीक है। ये सबसे सही तरीका बता रहा हूं। अब इन्होंने दिए पांच हजार नौ सौ छियानवे वैकेंसी।
है ना। अब अगर मैं बात करूं, आप लोगों का दिमाग चलेगा भैया देखो सिकंदराबाद, सिलीगुड़ी, ये आपने देखा, रांची, पटना, मुजफ्फरनगर, और मैं इधर की तरफ चला गया, ये टोटल वैकेंसी थी, मैंने यहां दिमाग लगाया, ये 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 अच्छा 411, 161, 254, 148, 1192, 1192 बिलासपुर, बहुत अच्छा लगा मेरे को, बिलासपुर में 1192 है, ठीक है। और आगे मैं देखा बिलासपुर हो गया, बाकी अजमेर, अहमदाबाद में इतनी इतनी है, और सारी दुनिया ने सिकंदराबाद और बिलासपुर से भर दिया फॉर्म, क्योंकि यहां ग्यारह सौ बानवे सीटें हैं। अभी की स्थिति में तो आप यही करोगे ना कि आप अपनी मर्जी से कोई भी जोन सेलेक्ट कर लोगे और भर लोगे फॉर्म। क्या हो जाएगा पता है, क्या हो जाएगा पता है, फंस जाओगे आप, क्योंकि अभी थोड़ा सा वेट करो, फॉर्म मत भरो, क्योंकि जब कोई इसका रिजल्ट आ रहा है, अगर मान लो वैकेंसी कुछ इंक्रीज होती है तो कौन सी जोन कितनी वैकेंसी इंक्रीज करता है उसका वेट कर लो। तो फॉर्म भरना शुरू तो हो चुके हैं, लेकिन मेरा कहना मानो तो देखो इतनी जल्दबाजी में भी तुम्हें कुछ करना तो है नहीं, आराम से आप शुरू के पांच दिन रुक जाओ, पांच से छह दिन रुक जाओ, और मेरी मानो तो एक फरवरी से भर लेना, और एक फरवरी से लेकर दस फरवरी के बीच में भरना, ना तो बिल्कुल लास्ट में भरना और ना ही बिल्कुल शुरुआत में भरो। अभी सर इसमें क्या हो जाएगा अगर मैं अभी भर देता हूं, अभी क्लैरिटी नहीं है ना मेरे भाई, और इन्होंने साफ लिख दिया है कि अगर तुमने जल्दबाजी के चक्कर में ये बड़ी गलती कर दी ना तो भैया कहीं के नहीं रहोगे, फिर आप फिर कहोगे सर मॉडिफिकेशन एक्टिव हो जाएगा क्या। मॉडिफिकेशन में भी मॉडिफाइड नहीं होती वो चीजें, यहां साफ साफ लिखा हुआ है, बड़े बड़े शब्दों में मैं आपको पढ़कर बताता हूं, और मैंने ये बहुत बारीकी से पढ़ा है नोटिफिकेशन कि फिर बच्चों के साथ कोई खिलवाड़ ना हो जाए, इसलिए मैं बता भी रहा हूं। Dates for modification window for corrections in application form with payment of modification fee, please note detailed filled in create an account form. मतलब आप जो अकाउंट में जो आपका फॉर्म भरोगे उसमें जो डिटेल होगी ना उसको आप करेक्शन कर सकते हो। Chosen chosen RRB can not be modified. आपने अगर एक बार अपनी आरआरबी चूज कर ली उसे आप मॉडिफाइड नहीं कर पाओगे। मेरी बात आपको समझ में आ गई क्या? मेरा पॉइंट आपको समझ में आ गया? इसीलिए मैं बोल रहा हूं थोड़ा वेट कर लो, जल्दबाजी के चक्कर में फिर वही गड़बड़ हो जाएगी तुमसे। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो बहुत ध्यान रखने योग्य है, और आप सभी छात्रों से ये रिक्वेस्ट है, क्योंकि देखो यार हर कोई अपने जोन में अच्छा करना चाहता है, हर किसी का अपना जोन होता है। जैसे आप कहीं अजमेर जोन के होंगे, कोई सिलीगुड़ी जोन का होगा, चंडीगढ़ जोन में मान लो आज तुमने जल्दबाजी में इसमें बिलासपुर जोन में वैकेंसी के चक्कर में ज्यादा वैकेंसी में भर देता हूं फॉर्म, और अगर मान लो चंडीगढ़ जोन में ज्यादा आ गई तो मॉडिफिकेशन के बाद में तो वहां दिक्कत हो जाएगी। तो हमें क्या दिक्कत है भाई, फॉर्म तो भरना है तो थोड़े दिन बाद सही, अभी अगर जल्दबाजी में भर दोगे तो कोई ऐसा तो है नहीं तुम्हारे कोई उतावले बन रहे हो, तो थोड़ा वेट कर लो। जो ये जो ये सारा संघर्ष चल रहा है उस संघर्ष में अगर जीत होती है और पंद्रह बीस तीस हजार वैकेंसी कुछ होती है तो कहीं ना कहीं आरआरबी अपनी वैकेंसीज मॉडिफाइड करता है, तो वहां पर आप अपने जोन को अच्छे से डिसाइड कर पाओगे।
और इसलिए हम जल्दी से जल्दी ये डिमांड कर रहे हैं। ये भी फंसाने वाली बात होती है, किसी किसी जोन से आप इतनी दे दो, मतलब अजमेर जोन से 238 वैकेंसी दी है, जीडीसी में 333 थी। अब बताओ आप, इतनी हद कर दी इन्होंने। तो ये वही वाली बात है। तो अभी कोई फॉर्म मत भरना, फॉर्म भरने का वेट करना थोड़ा सा। और वेट क्यों करना है मैंने बता दिया, फिर बाद में आरआरबी मॉडिफाइड नहीं हो पाएगा आपका। आपने जल्दबाजी में कुछ कर दिया तो बाद में आरआरबी मॉडिफाइड नहीं हो पाएगा आपका। हाँ, तो ये छोड़, अभी देखो दो चार दिन कुछ भी मेरा माथा काम नहीं कर रहा। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर तैयारी शुरू कर दो, तैयारी शुरू करवा दो, सब करवाऊंगा यार। बहुत अच्छी प्लानिंग कर रखी थी, पूरा लाइनअप सेट है, सारी तैयारी है, फ्री क्लासेस अनाउंसमेंट करना है, पेड क्लासेस अनाउंसमेंट करना है, कैसे पढ़ना है ये बताना है, सब कुछ है। लेकिन अभी कुछ नहीं करूंगा मैं। अभी सिर्फ और सिर्फ जो क्लासेस चल रही हैं वो चल रही हैं। अभी केवल और केवल फोकस ये है कि वैकेंसी इंक्रीज होनी चाहिए। तैयारी ऐसी करवा देंगे कि पूछो मत। बस अभी थोड़ा सा मेरे को भी समय दे दो आप, इन चीजों में थोड़ा सा अब लगना पड़ रहा है क्योंकि ये वाकई में बहुत ज्यादती कर दी बच्चों के साथ में। तो थोड़ा सा आप सपोर्ट करो इस चीज में। मतलब पूरी प्लानिंग सेट है, रीजनिंग, जीएस, जीके, मैथ सब करवाऊंगा। आप बस यूट्यूब से जुड़े रहो, यूट्यूब को सब्सक्राइब कर रखो। तैयारी भी मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन ये ज्यादा जिम्मेदारी है मेरी। अभी के लिए मैं कहां हूं मुझे वो देखना है, ठीक है। तो यार यही बात है, फॉर्म थोड़ा सा अभी थोड़ा सब्र कर लेना। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को है ना लोगों तक शेयर कर देना <coughs> जिससे लोगों तक ये बात पहुंच सके। और भैया थोड़ा सा एज रिलैक्सेशन का मुद्दा भी उठाओ यार, हमने पहले से बना रखा है, अब वही वाली बात है। और बाकी टीचरों से भी बोलो यार एज रिलैक्सेशन का हैशटैग भी वो चलवाएं, ऐसा मत करवाओ फिर वही वाली बात हो जाएगी। और एक ट्वीट और एक साथ करने में जाके आ रहा है आप लोगों का, है ना। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है यार, उन बच्चों को भी थोड़ा देख लो यार जिनमें एज के चक्कर में जो बच्चे रह रहे हैं यार, उनके प्लीज इससे रिक्वेस्ट करता हूं आप लोगों से भाई, जब बाकी टीचर्स इसको चलवा रहे हैं तो एक हैशटैग ये भी लगवाओ उनके साथ में यार, है ना, एज वाला थोड़ा सा प्लीज मैं आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं, ये गिव एज रिलैक्सेशन। देखो भाई मेरा कुछ नहीं है, मैं फॉर्म नहीं भरूंगा, आपके भाई बहन यही भरेंगे, कल को आपके साथ भी होगा तो फिर आप क्या करोगे बताओ। आप किसी के काम नहीं आओगे तो कोई आपके काम क्यों आएगा। तो आप प्लीज ये बात ध्यान रखो। और अभी ट्विटर पर हम ट्रेंड कर रहे हैं और ये हमारा कोई इस तरह का प्रोटेस्ट नहीं है, इसी को कहते हैं शांतिपूर्ण चीजें कि भाई अगर आज आप ऐसा करोगे तो बच्चे इसी तरह से आपको कह रहे हैं कि भैया वैकेंसी बढ़ा दो, 1.1 मिलियन ट्वीट पर हम पहुंच चुके हैं और ये एक्चुअल ट्वीट्स हैं जो बढ़िया तरीके से स्पेलिंग के साथ लिखे जा रहे हैं और भी इसको जोरों शोरों से बढ़ाया जाए। पूरा यूट्यूब कम्युनिटी पहली बार एक साथ है और यहां पर आपके सामने लड़ रहा है आप लोगों के लिए, ठीक है। हाँ, तो आप सभी छात्रों से यही है कि भैया जोरदार तरीके से मेहनत करो और जोरदार तरीके से लड़ाई करो और इस लड़ाई को जीतो। वैकेंसी बढ़कर रहेगी, ये गारंटी है। और अभी फॉर्म मत भरना, बस यही कहूंगा आपसे, अभी थोड़ा सा समय ले लेना अपना, जिससे कि मैंने आपको जो चीज बताई वो आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। <coughs>